परिक्षा दोलर्ती इसका जो है लगबग लगो डिड़ महीना हमारा होने वाला है एक्जाम हुए डिड़ महीने बोलेंगे एक महीने के लगबग हो चुका है अगर हम बात करें यहां पर कि पड़बारी का रिजर्ट कवाएगा तो कि बहुत सारे स्ट्रिश पूचें कट आ यहां पर वेटिंग जो दी गई है वो आपको 15-15,000 तक वेटिंग गई है मैंने देखा है कि बिक्ति के जो है आठारा हजार भी वेटिंग है यानि कि पहले बूला गया तो दस यार के सम्टिंग जो स्ट्वेंट होंगे जो उनको इसके लिए बुला जागा नापतहल के लिए लेकिन उन्हें वेटिंग इतनी जादा दे दी है कि बहुत सारे लोग कन्फीजन है कि यहां हमें भी बुलाया जाएगा क्या तो यहां पर इस ची की YouTube चैनल पे आका देखएंगे यहांपर क्लिक करेंगे तो बहुत साजी वीडियो आपको यह जो हेल्फ करने वादी है बहुत साथ ही वीडियो से यह जो आपके एक्जाम के लिए आपको help करेंगे इन सभी की PDF जो मिले likely और ओल्लए मैंने आपको फृषिक्स कैमस्टी के जो कोशिन है जो बल वाले कोशिन है गृत्वा करशिन वाले कोशिन है तरंग वाले कोशिन हम कराएंगे आज ओके और तरंग वाले कोशिन वाला कल मिलेगी वो वीडियो और तरंगे कोशिन रह गए और हमारी फोकस दूरी यह दरपन और आपके लैंस वाले कोशिन वारे रह ठीक है जो आपकारी का रिजल्ट है वो कब आया है आपकारी का रिजल्ट लगब लगब तीन महीने के बाद ठीक है मैं नहीं बोलूगा कि परवारी का रिजल्ट भी तीन महीने बाद आएगा लगब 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 दो महीने तो मान लीजे मतलब अब अगर हम मानते एक महीन आप पंदा दिन हुए हैं ओके ठीक है तो इसमें लगबा लव एक महीने पंदा दिन हुए है तो लगबा लव 20 दिन और जोड लीजेगा कोई देखत नहीं यानि कि आपके 20 दिन के समतिंग समतिंग दस से 15 से 20 दिन के अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा अब देखिए वह से कौन से जले में हुए है ठीक है उसके बाद हम बात करें यहाँ पर आपको जो है वेटिंग लिस्ट भी बनेगी क्या बनेगी वेटिंग लिस्ट भी ठीक है तो भाई दोनों लिस्ट बनेगी मैरिट लिस्ट मतलब जिसका जौन से जले में हुआ है वो बताया जाएगा और जिसका नहीं हुआ या वेटिंग में है वो वेटिंग बता जाएगा क्वालिफाय का मतलब आपको पता है क्वालिफाय मतलब कुछ भी नहीं होता क्वालिफाय अगर मात्र क्वालिफाय लेका है तो आप उसमें क्वालिफाय किया है इसे माल लिए 100 नंबर का पेपर है, आपको चाहिए 30 नंबर पास होने में, तो आप पास हुए हैं, ओके, आप जो कट ओफ में नहीं आया, आप पास हुए हैं, ये कईस लोगों के साथ में दिक्कत हुई है, जो MP इसका एक्जाम जो है, अपकारी का एक्जाम दिया है, ठीक ह ये बहुँत सारे intertwined confusion होते हैं, के cut-off जाला जाएगा, कम जागा, कर भई, कम कैसे जाएगा, आप सुछते हैं, बहुत सारे लोग बदा देते हैं, आपको कहीं बना तना Cut-Off जाएगा, कि आपका जो Cut-Off है, उन्रिजप् का आपका ख्याश आपका खाज़े का आपका आपका 85 के सम्थिंग या 84 के सम्थिंग जो है गया है उके समझते हो यानि कि अगर 200 की अगर वह दूसर नंबर का पेपर होता तो उसके 170 नंबर आते 170 नंबर आते हैं समझ रहे हो यहां से यहां तक देख रहा है कितना रिफरेंस है तो आप सूच रहे हैं और अपकारी का पेपर MP पड़वारी से बहुत ज़्यादा टफ आया था मैं इसलिए बोलता हमेशा कि इसका जो कट आफ है लगत 145 से लेकर 150 के जो है बीच में ही जाए गा जो MP पड़वारी का है अगर नॉमलाज़ाशन कर भी दिया जाए तो बहुत चांसे हैं कि मैं नंबर बढ़ते हैं देखिए मेरे से जैसे कि मेरे नंबर जो है मेरे नंबर 59 थे ओके अपकारी मेरे 59 थे और मेरे घटकर जो है मेरे एक नंबर से थोड़ सा कम जो है गटा सम्धिंग जो है एक मेरे एक हजार कुछ है ऐंगी तो अब देखियेगा इसी प्रकार से आपकी मेरे जिले के एसाफ से कौन से डियम भूंत ले हुका है इहां पर पोस्ट है ही इस अतना होगा ठिक है अगर obs में बातकर नहीं आपर और OVC की बात कर लेते हैं, OVC में कितना रहेगा, OVC में आराम से आप लगा लीजेगा, 138 से लेकर 142 के something आपका cutoff रह सकता है, यहाँ पर बात करें, यहाँ पर आप 2-3 नमर प्लस कर सकते हैं, जो आपका normalization के बाद में, normalization का बात इसलिए कर लीजेगा, यहाँ पर 3-4 नम रहेगा, OVC, 130 से एक सब आपका 35 के something, जो है, cutoff जा सकता है, यहाँ पर भी 3-4 नमबर आप प्लस करके रख सकते हैं, आपका जो है, normalization के बाद में, OVC, ST के बात करें, हाँ पर ST के डिगरी का जो है सकता है, वो रह सकता है, 125 से 130 के something, OVC, यह highest cutoff रहाएगा, याद आया, आया है भई, बहुत सारे, कईवा, tough, प्यर्वी आया है, मैंने जो आप, इस्ट्वेंट को बोला था, के भई, हमारे तो नमबर नमबर जो है, मात्रमात 90 नमबर आ रहे हैं, किसी के 85 आ रहे हैं, किसी के 100 आ रहे हैं, दूसों में से, समझ रहे हैं, 50 प्रूशन ही आ तो इसे नंबर भी इस्ट्वेंट के आए हुए हैं पर इनके मात्र माली जाते पांच नंबर पांच नंबर बढ़ जाते तो हुगा कुछ नहीं बस थूड़ा सा ही हाइप मिलेगा लिकिन जो जितने जिसने जो इसकी सिंपल सिप्ट आई होगी इसके एक अदू नंबर घट ठीक है और उसकी सिंपल सिप्ट आई तो उसका कितने नंबर घट जाएगे 5 नंबर घट जाएंगे उसका फिर भी सिलेक्शन हो जाएगा फिर भी सिलेक्शन अगर आप देखें एक चीभव देखें तो kohbc में होई जाएगा तो अब यह जायेगा तो आप यह चीज़ द को से request रहता है कि जितने ही मैं वीडियो बनाता हूं वो important अभी ये वाली वीडियो से info की गई है कि इसलिए information के लिए क्या है information मैं इसलिए देते रहता हूं कि होता क्या है बहुत सारे स्ट्वेट ऐसे हैं जो सरे पुसिभ ऐसी वीडियो देखते हैं मैं उनसे कहूंगा ऐसी वीडियो मत देखिए कम भी देखिए बहुत कम देखिए आपको जुरूत पढ़ और है कि याप ताइम आपको लग रहा है कि हम पढ़ने के इलावा बाकि आपको बढ़ना नहीं है आपको टेलेग्राम से जाकर डारेक्ट जो है आपकी निमेरिकल से मैंने यह करा है आपको मैंने कल रात को जो है चार से पांच पीडियाप डाली है उन चार से पांच पीडियाप को लगाने कोस्ट करी आपको आंसर आ रहा है बहुत अच्छी और लाइक श nu से पहले अभी जो हो हे एक चीज और यह ठीक है MP cozb आने वाला है लगबक निसे दो महिने तीन महिने व्हीं आपको MP पस्का पेपर भी देखने के लिए मिल जाएगा ठीक है कि नोडिकेशन लगबलब अगले द्बढो करें महिने होगी जो apply करेगी मतलब इसको मतलब करेगी यह भी पुलिस की ओर से एक्जाम किया जाएगा आपको लगब लगब दू महिने के बाद में exam देखने के लिए मिल जाए कि कब exam होगा कि एक महिने में आपको notification मिल जाएगा कितनी वेकेंसी हैं कहां पर वेकेंसी कॉंस्टेबल और SI दोनों की वर्तियां होने वाली है ठीक है तो आपको क्या पढ़ना है उलड़ी में बता चुका हूँ आपको बहुत सिंपल तरीके से देखिए SI के लिएकर बात करेंगर SI में include हो जाता है English तो English तो होगा योगा definitely Hindi भी होगा ठीक है तो constable SI में Hindi English दोने होगा GKS होगा तो जो हम forest के लिए पढ़ रहे हैं वही पढ़ रहा है उसके लाबा नहीं पढ़ने बाकी एक reasoning जो है हमारा वो जुड़ जाएगा reasoning आपके forest रहे हैं भी forest department और इसमें नहीं है आपका जेल प्राइवी में तो कोई दिक्कत नहीं है reasoning आप बादर पढ़ लेजेगा लेकिन अभी जो subject हम पढ़ रहे हैं भी forest के लिए बूप पढ़ते रही है वीडियो को like share कर दीजेगा अब वीडियो पसंद आई है वीडिय